राम राम दोस्तों हमारे पास आज हमको जो जाननी है वो है एक तो परीमे संख्या परीमे संख्या एक जो हमें जाननी है दूसरी है परीमे संख्या परीमे संख्या ठीक है इसको बोलेंगे रैशनल नंबर रैशनल नंबर इसको बोलेंगे रैशनल नंबर क्या होता है, rational, irrational, काफी बच्चों को पता है, कोई भी परीभाशा रखें ध्यान में, बोई बुरा ही नहीं है, लेकिन कोशिश करें उसको पूरा ध्यान में रखें, जैसे कि, मैं बताता हूँ, परीमे संख्या सबको मालूम है, ऐसी संख्या हैं, जिने P बटा Q की फॉर्म म लिखा हुआ है, ठीक है, उसके अलावा कि कहीं लिखा हुआ था, 0.4, 0.4 को कैसे लिख सकता हूँ, 0.4 को 4 बटा 10 लिख सकता हूँ, अब यह 4 बटा 10, हाला कि 4 बटा 10 भी परीमे है, आप काट होगे, तो 2 बटा 5 हो जाएगा, तो 0.4 को भी मैं इस रूप में लिख सकता पी अपॉन क्यूप में, यह भी है साथ, 2 लिखा हुआ है, तो 2 को मैं 2 बटा 1 बटा 1 लिख सकता हूँ, मान तो 2 ही रहेगा, ऐसे कोई भी संख्या है, 20, 25 उसको 20 बटा 1 लिख सकता हूँ, तो यह सब परीमे संख्या है, 3 सही 1 बटा 4, इसको कैसे लिखता हूँ, 4 तीया 12 और एक 13, तो यह बराबर 13 बटा 4, तो यह भी एक परीमे संख्या है, है के नहीं, तो हर वो संख्या जिसको P बटा Q के रूप में, मैं लिख सकता हूँ, परीमे संख्या है, अब आना ज़रा, 1.2, अब किसी बालक ने बोला, सर मैं 1.2 को 1.2 अपॉन बी तो लिख सकता 2.4 upon 2, 1.2 ही तो आएगा, 2 से उपर उणा कर दिया, भाग दे दिया, सही है, तो यह 1.2 क्या परीमे संख्या हो गई के इस वरूप में लिख दिया, नहीं, इसलिए मैंने कहा था, कि जब भी परीमे संख्या ध्यान रखें, तो उसको पूरा ध्यान रखें, ऐसी संख्या है जिने P बटा Q की फॉर्म में लिखा जा सके, और जहां पर P and Q belongs to integers, and Q does not equals to 0, यह पूरी परिवाशा है शर्तों के साथ, P Q की फॉर्म में लिखा जा सके, जहां P और Q इंटीजर होने चाहिए, इंटीजर मतलब प्लस माइनस वाले पूर अंक, एक, दो, तीन, चार, पांच, 6, 7, 8, 9, 10, 11, अनन्त तक, पूर अंक होने चाहिए, माइनस में भी हो सकते हैं, और Q की वैल्यू मतलब जो बटा में है, ठीक है, जो हर है, वो उसका मान क्या नहीं हो सकता, 0 नहीं हो सकता, तो चूंकि इस वाले केस में, 1.2 एक पूर्म नहीं है, अतर यह P बटा Q की फॉर् नहीं है, मैं माना नहीं कर रहा, कि 1.2 आपकी परीमे संख्या नहीं है, लेकिन यह दर्शाने का सही तरीका नहीं है, दर्शाने का सही तरीका क्या है, आप 1.2 को 12 बटा 10 लिखें, फिर 6 बटा 5 लिखें, परीमे संख्या है, लेकिन हम इस आधार पर परीमे नहीं कह रहे है तो सर कौन कौन से संख्या है परीमें संख्या है होती है तो देखो बाल को यह जो हमने पड़ा था ना classification of numbers एक बाल लिख देता हूं numbers numbers में real number और imaginary number imaginary number फिर real number में integer आये थे और इधर आये था decimal फिर decimal में क्या आये था terminating decimal और non-terminating decimal फिर non-terminating decimal में repeating repeating decimal और non-repeating decimal decimal तो यह जो जितनी भी संख्या हैं यह वाली real number के अंदर उनमें non-repeating decimal को छोड़ कर इन सभी संख्याओं को पी बटे क्यू की form में लिखा जा सकता है मतलब किसको integer इंटीजर दो पांच तीन को मैंने बता है था दो बटा एक लिख दो तीन बटा एक लिख दो दो को डू को दो बटा य क्या लिख सकता है दो बटा एक मैं दो को चार बटा दो लिख दो छे बटा टीन लिख दो एगा दो और यह ना तो पी बटा क्यूकि 84 upon 100, यही तो लिखते हैं, पन काट पीट लोगे, आ जाएका मार, लेकिन पी बटा क्यूकी फोर्म में तो यही पे भी आ गया, दोने इंटीजरी तो है, 84 और 100, तो यह यहाँ पर आ गया, कुछी इन ने बोला, sir, 2.5678, बहुत बड़ा आ गया, कोई बात नहीं लाला, मेरे, 2 5, 6, 7, 8 पॉइंट के बाद कितने 0 थे, कितने अंग थे, 1, 2, 3, 4, 4 0 लगा दो, यह आ गया, पी बटा क्यूकी फोर्म, ठीक है, यह तो आ गया, चलो, sir, ठीक है, यह वाली चीजें, तो सर, सिंपल सिंपल थी, आपने बता दिया, दम है तो बड़ी वाली बताओ ना, यह र 0.333333, इसको कैसे लिखेंगे हम, पी बटा क्यूकी फोर्म में लिखके बताओ, तो इस पे हम आएंगे, उससे पहले, फिलाल मेरी बात मानलो, यह भी परी में संख्याएं हैं, केवल और केवल, नौन रिपीटिंग डेसिमल, अशांत अनावरती दशम लव ही, क्या है, नहीं लिख सकते, अचा सर, पी बटा क्यूकी फोर्म में नहीं लिख सकते हैं, फिर पाई को तो हम 22 बटा साथ लिखते हैं, पाई कैसे परी में नहीं है, आपने यहां पर उधारन में हमको पाई भी बताया था, तो पाई को तो लिख दिया हमने 22 बटा साथ, तो आप तो तो गलत सा भी थोगे, रुको, देखो, परी में तो समझ में आया, पी बटा क्यूँ, और जो संख्या है, पी बटा क्यूँ की फॉर्म में नहीं लिखी जा सकती, वो परी में कहलाती है, अब पाई प्या जाते हैं, पाई क्या होता है, एक बार मैं व्रत की परीधी क्या सुत अब मैं निकालना जाओं पाई की वेल्यू, तो पाई बराबर होता है, परीधी बटे वियास, अथात किसी भी व्रत की परीधी एवं व्यास का अनुपात पाई कहलाता है, अथात आप एक गोले को फीते से नापो, परफेक्ट गोला, फीते से नापो कि इसकी परीधी की लंबाई कितनी आ रही है और इसका व्यास ना पलो, व्यास तो जानती है केंद से गुजलने वाली, जीवा होती है, व्यास यह लाती है, इसका व्यास ना पलो, इन दोनों का अनुपात पाई कहलाएगा, और इसका मान अगर आप ठीक से निकालेंगे ना, तो यह कभी भी पाई को 22 बटा 7 लिख देते हैं अथार्थ पाई का मान 22 बटा 7 के लगभग बराबर होता है लगभग बराबर एक तो दो निशान होते हैं एक तो ये वाला होता है एक ये वाला होता है ये बताता है लगभग बराबर हम लगभग बराबर लिख देते हैं तो 22 बटा 7 हम लग बग वराबर लिखते हैं, तो 22 बटा साथ तो परी में संख्या है, क्योंकि P बटा Q की फॉर्म में लिखी पड़ी है, लेकिन पाई एक अपरी में संख्या है, क्योंकि पाई का मान तशंबलों के बाद आता ही जाता है, आता ही जाता है, वो भी कोई order में नहीं आता, repeating type का नहीं है, इसलिए ये अपरी में संख्या है, और क्या उधारन है अपरी में संख्या है, रूट 2 बात करी थी, हमने रूट 3 की बात करी थी, रूट 5 की बात करी थी, रूट 7, रूट 11 E, इस प्रकार की जो चीज़े हैं, वो अपरी में संख्या हैं क्यालाती है, ठीक है, सर बड़े समझदार हो, आप तो कन्नी काट गए, है पटा पटा आपने मीठी गोली दी अपरी में संख्याओं की, और इधर से बचके भाग लिए हैं, ऐसे थोड़ी ना जाने देंगे हम, दा मैं तो बताओ ये, इसको परी में साबित करो आप, जो रिपीटिंग नंबर थे ना मेरे, अशान्त आवरेती दिशंबलो, ठीक है, हुई करेंगे, रुको, अब देखो, इसको मिटा देते हैं, अब देखो, पहले तो आपको एक छोटे जैसे एक्जाम्पल से तरीका बता देता हूँ, ठीक है, जैसे मुझे, कहीं मिला है, कि 0.3333, ये चल रहा है, चल रहा है, हो सकता है, आपको पॉइंट नजर नहीं हा रहा हूँ, तो मेरे कहने पर गवर करें, क्योंकि पॉइंट छोटा है, वीडियो रिकोर्डिंग में नजर आए या ना आए, ये 0.3333 चलता जा रहा है, अब मैं इसे क्या लिए सकता हूँ, 0.3 बार, अब मेरा उद्देश है कि 0.3 बार को, मैं P बटा Q की फॉर्म में लिखूँ, या फिर ये टॉपिक ये भी हो सकता है, कि, repeating, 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 decimal, to fraction, अथार्थ, किस प्रकार से हम अशांत आवरती दशमलोग को भिन्न में बदलेंगे, ये भी ये वाला अपना टॉपिक हो सकता है, जो हम अब पढ़ने जा रहे हैं, अब मुझे इसको लिखना है P बटा Q की फॉर्म में, तरीका मैं दिखा देता हूँ, छोटी सी जलग, अब बस देख लो, ट्रिक अभी मैं बताऊंगा, देखो, मैंने फिलाल मान लिया X, X इसको मान लिया मैंने मेरी संख्या को, 0.3333, ये चलता जा रहे, ठीक है, अब मैं पूरी समी, इसको बोलता हूँ, तो मेरा पॉइंट के बाद, जो एक संख्या आगया जाएगी, जो पॉइंट के बाद थी, तो ये हो जाएगा, 3.3333, आता ही जाएगा, आता ही जाएगा, इसको लिख दिया, मैंने समी करण 2, अब मैं करता हूँ, समी करण 2 में से, समी करण 1 को घ्टाने पर, कैसे घ्टाते थे, सिखाया थे पिछले बेशिक वाले वीडियो, पिख से, लेव्त ह청्सक्राइज बाद का पार घ्टा देने, बभर राबर राइट हैं मैं से, रैँन साइट वाला पार्ट गटा दो, पहले किया है 2 तो समी करने 2 का left hand वाला पार्ट लिखो 10x minus 1 तो minus left hand वाला पार्ट लिखो एक का बराबर बराबर इसका पार्ट लिखो right hand side का 3.333 dot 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 लिखेंगे minus उपर वाले का पार्ट लिखो 0.3333 dot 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 10x में से x गया तो कितना आया 9x बराबर बराबर 3.3333 में से 0.3333 कट गया तो एक पॉइंट के बाद के सब कट गए तो क्या बचा 3 तो x बराबर आया 3 बटे 9 या फिर x का मान अगर मैं इसको और ज़्यादा सरलतम मिनने में बदलू 3 के पारड़ा से 1 बार और 3 के पारड़ा से 3 बार तो x बराबर एक बटा 3 x क्या था? x मेरी वो संख्या थी जो repeating वाली जो decimal नमबर थी ना उसको मैं एक्स माना था अर्थात ये जो था 0.3 बार इसको मैं एक बटा 3 लिख सकता हूँ ना तो ये एक बटा 3 क्या पी बटा क्यों फॉर्म है क्या? है ना? तो ये एक तरीका है जिस तरीके से हम इन जो repeating मेरे पास decimal है उनको fraction में change कर सकते हैं भिन में बदल सकते हैं अब बात करते हैं trick के ऐसे और भी तरीके हैं लेकिन चुकि हम competitive exams के लिए तैयारी कर रहे हैं ना तो इतना paper होता है पेपर और नहीं हमें इतना समय होता है गलत कुछ नहीं है लेकिन मतलब क्या है? मतलब तो selection पाने से पेपर फोड़ने से हैं तो तरीका जान लिया अब trick जान लो ठीक है? रटने वाली बात नहीं है इसलिए मैंने तरीका एक बार दिखाया था जलब तरीका क्या है डिसे मिल करना? मैं दो तीन आपको एक्जामपल दिखाऊँगा ठीक है? एक अपन लेंगे 0.3 बार ठीक है? एक अपन लेंगे 0.54 बार ठीक है? एक में लोगा 0.6496 96 बार ठीक है? एक में लोगा 2.34 बार एक में लोगा 8, 7, 9, 1, bar मेरे ख्याल से इतने एक्जाम्पल अपने लिए परियाम्त है देखो साब इनको कैसे करेंगे सबसे पहले आपको क्या करना है ट्रिक बता रहा हूँ अब ये ट्रिक वाला डायरेक्ट अब्जेक्टिव मेथड है ये अब्जेक्टिव में आपको questions कैसे solve करने होंगे अगर मुझे इसको fraction में change करना है मतलब भिन्न में बदलना है तो आप क्या करों बराबर पॉइंट के बाद की जो संख्या है ना उसको without point as it is लिग दो पॉइंट के बाद क्या है 3, 3 लिग दो तो कितने अंग रिपीट हो रहे है बार कितने पर लगा है एक अंग पर उतने 9 लिखो उतने 9 ये हो गई मेरी वो fraction काटा पीटी कर लेना एक बटा 3 आ जाएगा तो मेरा answer क्या है 0.3 बार मतलब एक बटा 3 इसी तरीके से दूसरे क्या हो क्या बोला था मैंने पॉइंट के बाद जितने अंग है उन्हें एजिटी लिख देना इसको लिख दो 5,4 पॉइंट के बाद 5,4 था 5,4 लिख दिया बटा कितने अंग रिपीट हो रहे है अब ये 0.54 बार का मतलब समझो 0.54 बार मतलब 0.54 बार 5,4 पर लगा है तो 5,4 रिपीट हो रहा है 5,4 5,4 5,4 तो कितने अंग रिपीट हो रहे है बार कितनों पर लगा है 2 तो जितने अंग रिपीट हो रहे है उतने 9 आईगे 2,9 आईगे काटा पीटी हो तो कर ले ना वरना ये fraction answer हमारा तीसरा सर जरूरी थोड़ी ना है point के बाद जो भी आएगा वो अंक repeat ही होंगे जैसे यह 3 repeat हो रहा था यह 54 repeat हो रहा था यह point के बाद 6496 है लेकिन 64 repeat नहीं हो रहा तो अब इसमें दम है तो यह वाला convert करके बताओ इसका मतलब है 0.6496 चलता जाएगा तो हमको फिट से क्या करना है हमको अब क्या करना है पहले मैंने क्या बोला था point के बाद जितनी संख्याए है as it is लिखतो without point कितना है 6496 6496 लिख दी अब चूंकि इसमें सारे के सारे अंक repeating नहीं है repeating नहीं है तो जो अंक repeat नहीं हो रहे उन्हें minus करना पड़ेगा आप trick की तरह ध्यान रखने है 64 repeat नहीं हो रहा तो 64 को minus करो यहां सारे repeat थे इसलिए minus में 0 था जो हमें नजर नहीं आया 54 दोनों थे repeating इसलिए minus में 0 था हमें नजर नहीं आया यहां पर जो repeat नहीं हो रहा रिपीट नहीं हो रहे 6 और 4 रिपीट नहीं हो रहे Ce2, 4 और 6 तो 501, 122 अब इसको सुल कर ले ना क्या है कि आएगा 6 में से 4 गए तो causes 2 नो में से 6 गए तो 346 9 900 इसको देख ले न आगे काटब 2 तो repay Development पूल करोगे TOP करोगे तो आंसर यही आएगा ठीक है हमने क्या क्या देख लिया अगर पॉइंट के बाद कुछ अंबर रिपीट नहीं होंगे उसके बाद रिपीटेशन स्टार्ट हो तो उसको कैसे बिनने में बदलेंगे वो देख लिए अब अगर सर ऐसे आ गया ये तो आपने जीरो पॉइंट वाले बताया है तो इसको कैसे कहएंगी तो लाला को अपको खुल टू पॉइंट-345 को क्या बहुं कि लिख सकते हो 34 लिख दिया लिख दिया बटे बटे अब माइनस क्यों नहीं कर रहा क्योंकि ये सारे के सारे repeating है कोई non repeating number आया ही नहीं इसलिए minus 0 होगा कितने अंकों पर बाहर आ रहा है कितने अंक रिपीट हो रहे है 2, 3 और 4 बार बार रिपीट हो रहे है ये इसको कट पिट करके इसमें 2 जोड़ देना final बिनना को मिल जाएगी पीबटा क्यों के रूप में आ जाएगा इसको कैसे करेंगे सब बताओ वही वाली बात है मेरे मैंने 3.8791 का बार 91 का बार है मैंने इसको सॉल करना नहीं सिखा है लेकिन मैंना आपको 0.3 मतलब 0.8791 पर बार होता है तो मैंने सॉल करना सिखा है न तो आप इसको क्या करो वैसे ही कर लो जिसे उपर का किया इसको लिख दो 0.8791 बार अब 3 को तो 3 रहने दो प्लस पॉइंट के बाद सारी संख्या है लिख दो जो भी लिख रही है 8791 माइनस जो रिपीट नहीं हो रहा क्या रिपीट नहीं हो रहा एट सेवन तो एट सेवन रिपीट नहीं हो रहा अपॉन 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 में कितने अंगर रिपीट हो रहे है नाइन और वन तो उतने नाइन लगा और कितने अंगर रिपीट नहीं हो रहे जाता है इन चार एक्जाम्पलों से सारी की सारी बाते क्लियर हो गई होगी जो यह वाले नंबर थे न पॉइंट 3.54 मतलब जिनमें दशमलों के बाद जो भी आता है सीधा रिपीट हो जाता है इसको बोलते हैं प्यॉर रिकरिंग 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 और इसको बोलते हैं जिनमें पॉइंट के बाद कुछ हंक आते हैं फिर रिपीटेशन स्थार्ट होता है इनको बोलते हैं मिक्स्ड मिक्स्ड रिकरिंग या मिक्स्ड रिकरिंग नमबर नाम जानना जरूरी नहीं है हमको बस कनवर्जन आना चाहिए अब एक जो चीज बड़ यही वाला नमबर है 0.3 bar 0.3 bar का यह अब इसका मतलब क्या है 0.33333 चलता जाएगा चलता जाएगा तो एक बालक ने इसको 0.3 bar नहीं लिखके इसको 0.333 bar लिख दिया वो बोलेगा सर इसमें क्या गलत है मैंने बार अकेले 3 पे ही तो लगाया है अकेले 3 पे लगाया है इसक होगा आप इसको खोल के देखो 0.33 यह 3 अब यह 3 रिपीट होगा तो मैंने कुछ गलत तो नहीं लिखा न यहाँ पर एक बार के लिए हमें लगता है गलत नहीं लिखा लेकिन यह गलती आपको कहां भारी पड़ेगी वो देख लो अगर आप इस चीज को 0.3 बार को 0.33 बार तो जब आप conversion करने जाओगे तो अवारा तरीका क्या था? पॉइंट के बाद वाली संख्याओं को as it is लिखता हूँ तो आप क्या लिख दोगे इसमें? 3 3 3 कि माइनस जो रिपीट नहीं हो रा है? क्या रिपीट नहीं हो रहा? 33 तो आप 33 लिख दोगे अपं कितने अंख रिपीट हो रहे 1 तो 9 कितने रिपीट नहीं हो रहे 33 दोंख Reflix 1.3 333 में से 300 गटा दोगे तो यह मिला 300 बट्टे 900 Sol करोगे 2 0 से 2 0 गट गया 3 के पाड़े से 1 बर 3 के पाड़े से 9 बर तो यह आपको मिलेगा 1 बट्टा 3 अब एक बालक ने बोला क्या हो गया सर अगर मैंने इसको 0.3 बार नहीं लिखे 0.333 बार लिखा था तब भी मेरा आंसर तो 1 बटा 3 आ गया लाला मेरे आ तो गया लेकिन एक स्मार्ट वर्क और एक गदा मजदूरी होती है के नहीं होती आंसर जब 1 बटा 3 ही लाना था तो इतनी माथा पोड़ी क्यों करनी थी ठीक अगर आपके पास समय की कभी नहीं है और आपको लगता है कि तीन गंटे का पेपर आपने को तीस गंटे में करना है तो आप कर सकते हैं लेकिन जब सीधा तरीका है तो रिपीटेशन पर बार हमको कहां लगाना है जब वो नंबर पहली बार आए जैसे ये तीन रिपीट होता जा रहा है न तो जब ये पहली बार आया था जहां से रिपीटेशन स्टार्ट हुआ आप उसी जगे बार लगाए जैसे 0.634 बार है इसका मतलब क्या है 0.634 3434 34 आगे चलता जाएगा तो कोई ये लिख देगा 0.34 34 और 34 बार तो ये अभी गलत नहीं है लेकिन चुकि 3-4 पहले लिख चुका है तो ये बार यहां लगाना उचीत नहीं ये पहले वाले नंबर पर लगाओ आप अन्य था आप क्या करोगे अपनी ही गदा मजदूरी बढ़ा लोगे ठीक है तो आप competitive exam की तयारी कर रहे हैं और ये जहां तक मुझे लगता है कोई भी प्रतियोगीत प्रिक्षा में clear करना ये गदों की दोड़ नहीं है गोडों की दोड़ है तो आप पहले गदा मजदूरी से उपर उठें तो जो चीजे एक step में हो सकती है उनके लिए चार step में ना करें इसका एक मैं फटा-फटिक formula बता देता हूं आपको ठीक है किसी भी दशमलोव वाली संख्या को खासकर repeating decimal to fraction के लिए conversion कैसे करेंगे इसका formula बराबर यह है numerator यह denominator अंच भटे यह हर वाला पार्ट है तो अंच में तो क्या आएगा अंच में आएंगे ओल डिजिट्स विदाउट विदाउट डेसिमल मतलब क्या करो आप पॉइंट के बाद जो भी संख्याए लिकी पड़ी है उनको यथा वतलिक तो बिना पॉइंट के ठीक है अल डिजिट्स विदाउट डेसिमल माइनस क्या माइनस करते थे आधि अना अ ओल नौन अ पीटिंग डिजिट्स ठीक है अल नौन रिपिटिंग डिजिट्स हो सकता है लिखने में कुछ गड़ बढ़ हो जाए आपको फिर से एक्जामपल से समझाओंगा समझ लेना फिर नीचे क्या आएगा नीचे आएगी दो चीज़ें ठीक है एक तो नाइन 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 अपार्ट विएस एस लिखाए नो लगाना है किन के लिए लगाना है नो फॉर आल रिपीटिंग रि है कि ईजिट है है और हमको लगाना है जिरो अब देखो जिरो मैने पीछे निकाए तो जीरो पीछे लगाना है आगे एपको यह को नहीं है मैंने यहापlarını अच्छिक यह को आपक रिचाए इसका बात तृमिल गांगत है ठीक है नहीं के बात कि इतने गांगे तो जिरो फॉर औल अनोर शाप इस एन проблем में घ्डिचए भास भास एफ्टा आप्षा सरुमिन धाम साथ था 0.56 289 बार 56 289 बार मतलब 0.56 289 289 289 289 चलता रहेगा चलता रहेगा अब इस फॉर्मॉले से में इसको भीन में क्या लिखा है और नोन रिपीटिंग डिजिट्स क्या रिपीट नहीं हो रहा 56 रिपीट नहीं हो रहा ना 56 लिख दओ 56 अपन अपन क्या 9s for all repeating 9 for all repeating digits repeating digits कितनी है 2, 8, 9, 3 तो 3 के लिए 3 नौ लगाओ 1, 2, 3 फिर क्या है ये गुणा नहीं है लाला मेरे मैंने गुणा नहीं लिखा है ये क्या है 0s for all non repeating digits कितनी digits repeat नहीं हो रही है 1 और 2 तो इन 2 के लिए 2 0 लगाओ अब इसको minus करके cut pit होता है तो ठीक जो भी आएगा वो आपका final answer होगा तो ये यहाँ पर गुणा नहीं है पहली बात इन 9 के बाद और दूसरी बात कि ये formula मेरे कहने में मतलब all digits without decimal हो सकता है उलेट फिर आपको जिन शब्दों में आप सही लगे उन सब्दों में लिख लीजिगा कुल्विला के तरीका आपको समझ में आना जी अब वही समझदारी वाले काम मतलिख देना जैसे अगर ये 2.89 होता तो इसको 2 मतलिखना ना इसको आप क्या करोगे वही वाला काम है अगर 2.56289 पर बार होता जो एक से बड़ी जो भी पूरा का पूरा पूर आंक होगा उसको साइड में रखने और बाद में जो भी आएगा उस भिन्न में उसे जोड़ देना एड कर देना उस भिन्न को सॉल करते टाइम इसको पूरा कंप्लीट इंटीजर वाला पार्ट कंसीडर मत करना इसको सॉलूशन में मत देना गलती हो जाएगी ठीक है तो आप इस से रिलेटेट और कई क्योशन आपको कहीं देखने को मिले हूँ तो आप प्रेक्टिस कर लेना कुछ दिकत हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बता देना जब भी समय मिलेगा नजर पड़ेगी तो कोशिश करूँगा कि आपके सवालों के जब आप जल्दी जल्दी दे पाऊं इस लेक्टर को यहीं भी राम देते हैं अगले लेक्टर में हम कुछ और नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे तक के लिए आप अपना अभ्याद जारी रखिए जैन जैभा कर अपना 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 वेक्टर ओ Ama जाबंते हैं जैण सकतर हैं हम झाब।